हेलो स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा नौवीं का 9 नवंबर का smile 3.0 homework. और आज का जो टॉपिक है हमारा समांतर रेखा एवं तिर्यक रेखा, है ना। और अध्याय कौन है, कौन सा है कि रेखाएँ एवं कोण। तो आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। और फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों हमारा कि तिर्यक रेखा किसे कहते हैं, यानी कि हमें इस क्वेश्चन में तिर्यक रेखा की परिभाषा लिखनी है। तो आइए देखते हैं क्या है तिर्यक रेखा। हो कि तिर्यक रेखा वह रेखा जो दो या अधिक रेखाओं को भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, एक तिर्यक रेखा कहलाती है। जैसा कि आप देख सकते हो कि दो या दो से अधिक रेखाएँ हैं और उसको ये वाली जो रेखा है वो अलग-अलग बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रही है, तो ये जो रेखा है ये तिर्यक रेखा कहलाएगी। तो ये यहाँ से आप डेफिनेशन लिख सकते हो। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। अगले वाले क्वेश्चन में एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो तिर्यक रेखा के एक, एक ही ओर बने अंतः कोणों का योग कितना होगा। तो बच्चों एक ही ओर बने अंतः कोणों का योग कितना होगा, तो बच्चों आप देख सकते हो कि ये इस टाइप से पूछ रहा है कि ये दो समांतर रेखाएँ हैं और तिर्यक रेखाएँ, एक तिर्यक रेखा ये वाली जो एल है, है ना, ये इन दोनों रेखाओं को प्रतिच्छेद कर रही है। दोनों रेखाएँ कौन सी है, एम और एन। तो हमें ये बताना है कि एक ही ओर बने अंतः कोण यानी कि ये और ये, इनका योग कितना होगा, तो ये होगा 180 डिग्री। ठीक है, 180 डिग्री आंसर आएगा इसमें। अगले वाले क्वेश्चन पर चलते हैं हम कि यदि एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो सिद्ध कीजिए कि एकांतर अंतः कोणों का युग्म बराबर होता है। तो यहाँ पर ये प्रमेय जो है हमें सिद्ध करनी है। तो आइए देखते हैं इस प्रमेय को बच्चों।
8400400400, जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में Doubtnut का 8400400400 WhatsApp नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको बस फोटो खींचनी है, उसे crop करना है और 5 सेकंड में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। क्लास 6 से 12, IIT-JEE, NEET, CBSE boards और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubts को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।
यहाँ से आप इस थ्योरम को बिल्कुल प्रूव कर सकते हो, आप इसको फुल, अ, देख सकते हो किस किस टाइप से ये जो हैं इक्वल हुए हैं। और लास्ट में यहाँ पर आपको क्यू आर डी लिखना है, यहाँ पर क्यू आर सी लिखना है। तो इस टाइप से इसका सॉल्यूशन आप यहाँ से उतार सकते हो, ज़्यादा हम इस एक्सप्लेन नहीं करेंगे। उसके बाद अगला वाला जो क्वेश्चन है कि सिद्ध कीजिए कि वे रेखाएँ जो एक रेखा के समांतर हो वे परस्पर समांतर होती है।
तो बच्चों इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन, क्वेश्चन का आंसर जो है आपके सामने है और बिल्कुल आप इसको क्लियरली यहाँ से पूरा उतार सकते हो, नो डाउट है इसमें, ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे। लेकिन लास्ट में यहाँ पर अगली वाली स्टेप में आपको इस टाइप से यहाँ पर संगत कोण के कथन के द्वारा एल और एम एक दूसरे के समांतर हैं। तो यहाँ पर जो दिए थे बच्चों, यहाँ पर दो अलग-अलग रेखाएं किसी एक ही रेखा की क्या थी, समांतर थी, और इस टाइप से हमने इसको सोल्व कर लिया है, इसको आप उतार सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, यहाँ पर हमें चित्र में, चित्र में कोण एक के तुल्य कोणों को बताना है, यानी कि कोण एक यहाँ पर है। तो बच्चों आप जानते हो कि कोण एक के जो शीर्षाभिमुख कोण है, यानी कि कोण एक के बराबर क्या हो जाएगा, कोण तीन हो जाएगा, शीर्षाभिमुख कोण है, या फिर हम बोल सकते हैं कि एकांतर कोण भी इनको हम बोल सकते हैं। तो कोण एक बराबर कोण तीन हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर संगत कोण हो जाएंगे, कोण एक बराबर कोण पाँच, ये भी हो जाएगा। उसके बाद कोण एक कोण पाँच के बराबर है, तो कोण पाँच किसके बराबर है, कोण, अ, यहाँ पर जो है कोण सात के बराबर है, तो यहाँ पर कोण एक बराबर कोण सात भी हो जाएगा। तो इस टाइप से हम कर सकते हैं। तो बच्चों सॉल्यूशन कर सकते हो। Thanks for watching this video.